एक जंगल में ऋषि की एक कुटिया थी, जहाँ वह अपने शिष्यों को ज्ञान दिया करता था। एक दिन अपने दो शिष्यों को उन्होंने अपने पास बुलाया और कहा, तुम दोनों का ज्ञान पूर्ण हो चुका है। तुम दोनों ने पूरी विद्या हासिल कर चुकी है। आज ही तुम अलग-अलग गांवों का भ्रमण करने के लिए निकल जाओ और अपनी विद्या से लोगों की सहायता करो। दोनों शिष्य अपनी शिक्षा पूर्ण होने की बात सुनकर खुश हो जाते हैं और भ्रमण के लिए निकलने लगते हैं। तभी एक और शिष्य कहता है, आप दोनों ने विद्या ग्रहण कर ली है, आपसे मुझे भी सीखना है, मुझे भी अपने साथ लेकर चलो। दोनों पंडित अपने साथ ले जाने से उसे मना कर देते हैं, परंतु तीसरा शिष्य उन्हें मना लेता है और कहता है, मैं आपका मार्ग सेवक बनकर चलूँगा। और अब तीनों जंगल में चलने लगते हैं और काफ़ी दूर चलने के बाद सबसे बड़ा पंडित कहता है कि काफ़ी चल लिया है, अब तो भूख लग रही है, कुछ खा लेते हैं और थोड़ा आराम कर लेते हैं। एक आम के पेड़ के पास पहुंचकर फल तोड़ने लगते हैं, परंतु पेड़ ऊंचा होने के कारण वह कामयाब नहीं हो पाते। तो सबसे छोटा पंडित कहता है कि तुम रुको भाइयों, मैं कुछ उपाय करता हूँ। तो दूसरा पंडित कहता है कि तुम तो रहने दो, तुम ज़्यादा अक्ल लगाओगे तो तुम्हारी अक्ल खत्म हो जाएगी। परंतु छोटा पंडित अपनी अक्ल लगाकर पेड़ से फल को तोड़कर लाता है और कहता है, अगर एक पेड़ की ऊंचाई ज़्यादा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसी पेड़ से फल खाया जाए, दूसरे पेड़ से तो खा सकते हैं ना। फिर वह वहीं पेड़ के नीचे आराम करने लगते हैं और अगली सुबह आगे का सफ़र तय करने के लिए निकल जाते हैं। चलते चलते वह एक गुफा के पास पहुंच जाते हैं और उन्हें एक जानवर की हड्डी दिखाई देती है। छोटा पंडित कहता है, ओ ये देखो, ये तो जंगल के राजा शेर की हड्डी है। परंतु उन दोनों की राय अलग हो जाती है। एक कहता है ये तो कुत्ते की हड्डी है और दूसरा कहता है ये तो हिरण की हड्डी है।
बड़ा पंडित कहता है, ये जिस भी जानवर की हड्डी है इसका पता तो मैं लगा कर रहूँगा। तो एक कहता है, मैंने भी इतना ज्ञान हासिल किया है कि मैं मनुष्य या जानवर किसी की भी हड्डी को जोड़कर उसमें मांस भर सकता हूँ। दूसरा कहता है कि मैं जीवन दे सकता हूँ, मैंने भी जीवन दान देने का ज्ञान हासिल किया है। छोटा पंडित दोनों का ज्ञान सुनकर बहुत खुश होता है, परंतु कहता है, क्या इसे जीवित करना जरूरी है? तो बड़ा पंडित कहता है कि तुमने अपना ज्ञान पूरा नहीं किया है, अगर तुम्हें डर लग रहा है तो तुम वापस चले जाओ। छोटा पंडित कहता है, नहीं नहीं, मैं वापस नहीं जाऊंगा, परंतु यहाँ से दूर छुप जाता हूँ ताकि आप लोगों की विद्या देख सकूं। वो दोनों अपनी विद्या का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं और सफल भी हो जाते हैं, परंतु वह शेर उठकर खड़ा हो जाता है और उन दोनों को मार देता है। छोटा पंडित यह सब पेड़ के पीछे छुपकर देखता है और कहता है कि किताबी ज्ञान हासिल करने से कुछ नहीं होता है, बाहरी दुनिया का ज्ञान भी हासिल करना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों, हमें इस कहानी से यह ज्ञान मिलता है कि हमें किताबी ज्ञान के ऊपर निर्भर नहीं रहना चाहिए। जितना किताबी ज्ञान जरूरी है उतना ही बाहर की दुनिया का ज्ञान होना भी ज़रूरी है। जिसको ये दोनों ज्ञान प्राप्त होते हैं वह जीवन में सफल हो जाता है, और जो एक पर निर्भर रहता है वह इसी दुनिया में सिमट कर रह जाता है।